हलो एव्रिवान क्यों आ वाचिंग सीरिल से आप जहां पर मिलती है एक्स्क्लियूसिफली आपको आपके फेवरेट शोट से जुड़ी जानकारी टिवी सीरियल यह है चाहते कि कहानी के अपकमिंग ट्रॉक में दिखाया जाएगा कि माजी काश्वी से कहेंगी कि महिमा की ज शादी का प्रपोजल है यह तूट जाएगा और सारी चीज़ें बरबाद हो जाएगी काश्वी तुम जल्दी से कपड़े पहन लो महिमा के और गूंगर लगा लो और तुम सारी सेरिमनी इसको परफॉर्म करोगी काश्वी मान जाती है महिमा की जगा लेने की वह कहती है नेंतारा से कि हमारी जो फैमिली है उसकी सारे रेस्पेक्ट इसी सेरिमनी पर डिपेंड है और मैं नहीं चाहती कि हमारी फैमिली पर कोई भी काला धबा लगे इसलिए मैं आपकी और नित्या अंटी की फ्रेंशिप खराम नहीं होने दूगी यहां पर अर्जुन भी बहुत डेकुरेट करती है तभी समराट उसकी मदद करता है वो देखकर उसे शौक हो जाती है यहां पर दोनों के वीश में थोड़ा सा रूमेंट्रिक पोमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा तभी नहीं पूछती है कि तुम यहां क्यों आए हो तभी समराट कहता है क्योंकि तुम्हारी प्रिजन्स मुझे खिंच लाई तभी नहीं तरह कहती है लेकिन तुम्हारी प्रिजन्स यहां पर प्रॉप्लम क्रेट करेगी क्योंकि सब लोग मुझे यहां पर किसी और की बीवी के नाम से जानते हैं और इसलिए अगर तुम यहां रहोगे तो सौ सवाल सबसे बाती हैं महीं तो सारे परफॉर्म करने के लिए रेच्वल्स ड़ी थी लेकिन उस शराभ कर पीड़ि कıs सब यहां पर रेडी हो जाती है और अपने आप स्यक्तना करीए टुम्हारी पोसुड़िव WAS उक्टक सब्सक्राइब यहां एस यहां पर यहां पर प्रसॉद कहती है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं यह सारी रस्में इस तरह करूंगी नैंतारा वहां आती है उसे माफिय मांगती है काश्वी के दर्द को इंक्रेस करनी के लिए काश्वी कहती है नैंतारा से कि आप वर्ट की बेस्ट मदर हो और इसलिए मैं आपको हेल्प करूंगी नित्या यहां पर काश्वी को हॉल तक ले जाती है रोमिला सोचती है कि कुछ तो गरबर है दो सोचती है महिमा ने आकर गुंगट क्यों पेना है तब ही उसका हस्बन उसे चलाता है कि तुम महिमा को एक स्पूस क्यों नहीं कर रही हो इधार अर्जुन और उसकी फैमली भी वहां जाते हैं नित्या से कहती है कि मुझे लगा था कि हम इस सेरिमनी को परफॉर्म आपके घर पर करेंगे अर्जुन कहता है कि नहीं हम ये रिचुवल्स आपके घर पर परफॉर्म करेंगे और तब ही सब ही लोग एक साथ बैठते हैं नित्या यहां पर नियंतारा से कहती है कि कहीं भी काश्वी नजर नहीं आ रही है और डोंट फरी हम लोग हमेशा से ही फ्रेंट थे और बेस फ्रेंट रहेंगे अर्जुन या काश्वी के बाद जो मैं बैठता है और काश्वी सोचती है कि अर्जुन को बस पता ना चले कि वो महिमा के जगा बैठी हुई है इधार वो अजियूम करती है कि जैसे वो महिमा से बात कर रहा है और तब ही उसको अपॉलजाईस करती है वो मैंड में इधार जो अर्जुन है वो उससे कहता है कि तुम स्ट्रेस मत लो मीरी आँखो में देखो और वो जैसे ही उसका गुंगट रटाने वाला होता है तब ही माजी और जुन को रोग देती है और कहती है कि हमारे यहाँ पर जो दुलहने उसको गुंगट पहनना होता है और मौन रखना होता है जब तक शादी न हो जाए और यहीं हो जाए काश्र के एपिसोड करें जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स रिपोर्ट में ऐसी मज़ेन आपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें